अकोला 24 न्यूज एक कदम प्रस्टचार के किलाद महायूती सरकार के कारिकाल में हुए विकास कारियों की कुछ जलके भाचप सरकार द्वारा बड़े पैमाने पर राचमार्ग नई रेलवे लाई ने हवाई अर्टे जैसी बुनियादी सुविधाओं का विकास किया किया समरद्धी राचमार्ग को विधर्ब के विकास की मुख्यधारा में लाने के लिए देवेंद्र फड़नवीस ने इस महत्व कांगशी परियोशना को रिकॉर्ड समय में पूरा किया जिसके कारण विधर्ब में किसानों, व्यापारियों और आमनागरिकों के लिए यात्रा, माल परिवहन, आसान और तीस हो गई है इसी तरह रेलवे में बदलाओं के लिए 100 किलोमेचर प्रति घंटे से अधिकी गती वाली बंदे भारत ट्रेनी शुरू की गई जिसके कारण विधर्ब से चलने वाली नागपुर, सिकंद्राबाद, वंदे भारत चेन से इस शेत्र में यातवयाद बढ़ा है और आर्थिक विकास को बढ़ावा मिला है इसी तरह नादेड यवतमाल वर्धा रेलवे लाइन वर्धा से नादेड की 284 किलोमेचर की दूरी सिर्फ साड़े च्वार गंचे में कपास उतपाद को गुलाब देती है साथी व्यापार उध्योग विकास को बढ़ावा देती है जिसके स्टेशन वर्धा, देवली, भीडी, कलंब, यवतमाल, लसीना, कपूना, पुसाद, अर्धपुर और नानेड होंगे जिससे रेलवे ग्रामिन अर्थ व्यवस्ता को बढ़ावा मिलेगा आपको बता दे कि महा गठबंदल सरकार ने नागपुर मेट्रो परियोजना को तेसी से लागू किया जिसके कारण नागपुर वासियो को यातयाद की समस्या से राहत मिली सिंधी मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क ड्राइपोर्ट वर्धा नागपुर लॉजिस्टिक्स पार्क नागपुर मुंबई समरदी राजमार्ग और नागपुर हावडा रेलवे लाइन के बीच वर्धा में गोदाम कोल्ड स्टोरेज कंटीन टर्मिनल जैसी सिंध्रपुर, धामन गाउं, गोधानी, हिंगन घाट, काठोल, नर्खेड, पुलगाउं और सेवा ग्राम जैसे कई रेलवे स्टेशनों का विकास हुआ आधुनिक सुविधाएं, फूट कोट, मुफ्त, वाइफाई, स्वच्छ और सुन्दर विश्राम कक्ष जैसी गुनवत्ता पुन सुविधाएं विक्सित करके इन स्टेशनों को विश्व सरिया बनाया ज़ा रहा है इसी के मद्दे नजर उडान योशना के तहट अकोला हैदराबाद, ग्रीन फिल्ड, एक्सप्रेस फे नाकपूर, बूटी बोरी एक्सप्रेस फे गुन्दिया हवाई अज्टे का विकास किया गया महायूती का लक्ष्व ऐसी कई महत्वकांग्शी परियोशनाओं को सफलता पुर्वक लागू करके विधर्ब का विकास करना है